ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का सीन्यूस भारत में खबराजधानी लखनव से है जहां कानपुर रोड इस्थेट सिटी मॉन्टेसरी स्कूल द्वारा आयूजित विश्व के मुख्य नयाधीशों के 25 वे अंतराश्टिय सम्मेलन का मुख्यमंत्री योगी आदितिना ने दीप प्रजुलित करुद घाटन किया इस अवसर पर सम्मेलन की संयूजिका एवं सीमस प्रबंदक प्रोफिसर गीता गांधी ने मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ का स्वागत करते हुए उन्हें मर्यादा पुर्शोत्ता भगवान श्री राम की प्रतिमा भेट की विश्म शांती एवं विश्म एकता के लिए आयुजित पांच दिवसी अंतरराष्टिये मुख्य न्यायधीश सम्मेलन में विभिन देशों के राष्ट्र प्रती, प्रधान मंत्री और साथी पालियामेंट के स्पीकर इंटरनाशनल कोर्ट के न्यायधीश श्रकत कर रहे सम्मेलन में 56 देशों से 200 से अधेक न्यायविधी एवं कानून विद्भाग ले रहे हैं सम्मेलन में डिप्रीसियम व्रजेश पाठक ने भी श्रकत की आईए देखते हैं हमारे समवदाता उमेश विश्म कर्मा की ये खास रिपोर्ट कानपूर रोड इस्थिट सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के ओरिटोरियम में आयुजित अंतराष्ठी मुख्य नायधीश सम्मेलन में विश्व शांती एवं विश्व एकता की वकालत करने वाले CMS के संस्थापक स्वर्गिय डॉक्टर जगदीश गांधी के चित्र पर मुख्य मंत्री योगी आदितनात ने श्रधा सुमन अर्पित कर किया ततपश्चा दीप प्रजुलत कर कारक्रम का शुभारम भी किया गया मौके पर CMS की प्रोफिसर गीता गांधी किंग्डन ने विदेश से आए महमानों के साथ मुख्य मंत्री योगी आदितनात का जोड़दार धंग से स्वागत किया और उन्हें मर्यादा पुर्शुत्त भगवान श्री राम की प्रतिमा भेट की इस अफसर पर कई मनमोहक सामोहिक मृत्य पेशकर स्कूल के बच्चों ने स्वर्गिय डॉक्टर जगदीश गांधी को श्रद्धा सुमन अर्पित किये विश्वेक्ता एवं विश्वशांती हेतू स्वर्गी डॉक्टर जगदीश गांधी के प्रयासों एवं उनके व्यक्तत्व पर चर्चा भी हुई मौके पर 25 सम्मेलन में डॉक्टर जगदीश गांधी की कमी भी सभी को महसूस हुई जिसकी चर्चा मुख्यमंत्री योगे आदत्तनात ने अपने संबूधन में कही इस अवसर पर डॉक्टर जगदीश गांधी के उस संदेश का विडियो भी दिखाय गया जिसमें उन्होंने पूरी दुनिया से आपसी भाईचारा, विश्वेक्ता, विश्विशान्ती एवं सुरक्ष्णा की बात कही थी तो भेननर भाईचार कही थी दू और ऑजे प्थी ङुरण एब पूठ्वपा ने लेजिवेग देशेंड ए, आ विफचे लिजिए, ए, औलका लिड़ा हैा कर देषी तेश्टन पुर लिजिए, ए, देखेचा लगशे रशिवाईटीन लिजिएधे लिएयर्ट, ए, अनका लिज़ारी, ए, विफचे लिए लगधेट नीजिए लिएपी लिएभार्ष क सम्मेलन में देश विदेश्ट से आय चातर चात्राओं ने आयुजद चिल्डरिन वर्ड जुडीशिरी समिट में भारतिय सन्विधान के अनुच्छेद 51 की वकालत की जिसमें अंतराष्टिय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने के बारे में बताया भारतिय सन्विधान के अनुच्छेद 51 को पूरी दुनिया में लागू किये जाने की मांग जुडीशिरी समिट में बच्चु ने उठाई इस अवसर पर विभिन देशों से पधारे राश्टुपती प्रधान मंत्री वा अन्र राजनीतिक हस्तियों समेथ कई प्रख्यात न्याय मूर्तियों ने भी अपने विजार व्यक्ति किये मौके पर स्कूली बच्चु ने कई आकर्शक कारेक्टरम भी पेश किये इस अतिहासिक सम्मेलन के उधगाटन अवसर पर बोलते हुए मुख्यमंत्य योगी आदित्तिनात ने कहा कि हमारी संस्कृती वसुधैप कुटुम्बकम की भावना से प्रेरित है और हमारी ये सांस्कृतिक विरासत सिर्फ देश में ही नहीं अभी तो पूरे विश्व में एकता एवं शांती स्थापना में सक्षम है उन्होंने कहा कि वास्तो द्योग कुटुम्बकम की भावना को सारे विश्व में पहुँचाने हे तु मैं सिटी मॉन्टेशिरी स्कूल के योगदान की सराहना करता हूँ अपने संबोधन में मुख्यमंत्र योगया आदितनात ने भारतिय सन्विधान के अनुच्षेद 51 पर भी प्रकाश डाला इस 25 संब्यलन के उद्गाटन कारिक्रम के उसर पर मैं आप सभी का उत्रप्रदेश सासन और उत्रप्रदेश की नागरिकों की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ अभिनितन करता हूँ यह संब्यलन ऐसे समय में आयुजित हो रहा है ज़र भारत का संब्यलान अंगिकार होने के अपने अम्रित महत्सो की वर्स में प्रवेश कर रहा है 26 नौंबर 1949 को भारत ने अपना संब्यधान अंगिकार किया था और 26 नौंबर 2024 भारत के लिवा दिन होगा जब भारत का संब्यधान अंगिकार होने का अम्रित काल प्रारंब होगा इस उसर पर भारत के संब्यधान के अनुच्छेद यानि आर्टिकल 51 पराधारित विश्व के मान्य नयाई धीसों और मुख्य नयाई धीसों का यह सम्मिलन अत्यंत ही पेणादाई आर्टिकल 51 की भावनाओं के अनुप विश्वसांती सुरक्षा और सुहार्द की अस्थापना के देश से अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगा इस देश्टि से इस पूरे आयोजल में उपस्तित आप सभी प्रतनिधियों का मैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनों में हिरदे से स्वागत करता हूँ आप सब का विलंदन करता हूँ इस सम्मेलन में आप सभी मानने अत्यतियों को बहुत सारे अत्यतिय ऐसे होंगे जिनको कई बार इस सम्मेलन में आने का उसर प्राप्तो होगा हूँ और एक कमी जरूर आपको नजर आ रही होगी कि सीएमेस के संस्था पर और आज से पचीश वर्ष पहले जिनकी नेत्रित्तों में और जिनके मारिक दर्सन में ये सम्मेलन लखनों में प्रारम्ब हुआ था आज में भौतिक दिश्चे हमारे पीच में नहीं है सिख जग्दीस गांधी जी जिनका भी कुछ देर पहले यहां पर इस सभागार में स्मौन किया गया मैं इस सौसर पर उन्हें भी बिनम्र सरदान्जलिय रिपित करता हूँ हम सब जानते हैं अभी हाली में पधानमंत्री मोदी जी ने सेयुक्त रास्ट के समिट आप दफ्यूचर को संबोधित करते हुए दुनिया के रास्ता धिक्सों का एक आववान किया उन्होंने बहुत महत्पुण बातें वहां पर कही कि मानोता की सफलता युद्व में नहीं बनकि सामुइक सक्ति में नहीं थे भारत मानता है कि युद्व से किसी समस्या का समाधान नहीं निकलता है समस्या का समाधान भारत की समिधान के अनुचित इक्यावन की भावनाओं के अनुच आपसी पाच्चीत से ही निकाला जा सकता है इसमें कोई संदे नहीं कि आज युद्व युमातंग बाद का दंस जेल नहीं बिश्व के धाई अरब बच्चे और आने वाली पीड़ी को सुरक्षित करने की आउसिकता है हमारी नेतिक जम्मेदारी है कि हम उनके लिए विरासत में एक सुरक्षित समाज छोड़े छोड़ जाएं ऐसे में दुनिया भर के सभी देशों के राष्ट प्रमुकों से विराग्रा है कि वे सभी एक मंच पर आकर भावी पीड़ी को सुन्दर सुच और भैरहित समाज उपलब्द कराने में अपना महत्तो पूर्ण युमससक्त योगदान अवस्यते प्रधानवंत्री मोदी जी का या बक्तव्यत स्यूत राज्ट संके समेट आदब फ्यूचर को फ्यूचर में एक अत्यंत ही मारमिक और विश्व सांती की दिश से मील का पत्थर साबित होने वाला पत्तव्य है और आज जब यहां पर दुनिया भर के प्रतिनिधी उन भावनाओं के प्रति आग्रही बन करके जब इस समेट का हिस्सा बन रहे उन स्थितियों में मुझे आप सब को भारत के समिधान की आर्टिकिल फिटिवन की उन भावनाओं की और भी धहना कर से अवस्य करना है जो भारत के समिधान निर्माताओं ने आज से 75 वर्ष पहले न केवल भारत के लिए बन की पुरी दुनिया के लिए भारत के समिधान के माध्यम से ब्रक्त की थी जिसमें बैस्विक सद्धा और सांति के लिए बिश्वक अल्याण में सकारात्मक योगनान देने की दिस से भारत की वे भानाए नीदें हम सब जानते हैं कि भारत आज से नहीं हजारों वर्षों से भारत के भाव रहा है वह भाव जो आज भी भारत के अंदर या विश्वमानवता के सामने जब भी संकट आया तब भारत ने उन भावनाओं को विश्वमानवता की कल्याण के लिए उस रूप में बैक्त किया अयम निज परोविती गणना लगचेत साम उदार चरिता नाम तो वसुधेवक टुम्ब कम यानि पुरी दुनिया एक परिवार है इस भाव के साथ जोडने की भारत की इस भावना को आज भी भारत का समिधान उसी दिस से आगे बढ़ता है और यहाँ आपसी सयोग सांते और सामजिस से पूर सहस्तित्तों पर एक दूसरे का जीवन निर्वर करता है इसकी पुर्जोर वकालत भी भारत का समिधान करता है यह विशेश रूप से विश्व सांती के प्रतिभारत के प्रतिवद्दता का प्रतीक भी जो सम्मान जनक अंतरास्तिय समंधों को विक्सित करने और संगर्सों को सांथिपूर्ण धंसे हल करने के नैतिक मार्ग का नुसर्ण करने के लिए भी हम सब को प्रेडित करता है भारत की नीति, समिधान के सिद्धान्तों के अनुरूप सदीर रास्टों के बीच संबाद, सयोग और पारस्परिक सम्मान पर बल देती है भारत का महत्तोपूर्ण, बैस्विक प्रभाव अंतरास्टे निकायों और मंचों पर इसकी शक्विय सह्भागी दारी सी इस वश्ट है इस अवसर पर सिटी मॉन्टेसरी स्कूल की प्रबंदग प्रोफिसर गीता गांधी किंग्डन ने सभी गढ़मान अतितियों का स्वागत करते वे कहा कि एक आदर्श विश्व विवस्था, अंतरराष्टिय प्रभाव शाली, कानून विवस्था एवं बच्चों के अधिकारू वा उनके सुख में भविश्व हेतू, विबिन देशों के नयाधीशों एवं कानून विदो का आगे आना एक एहम कदम हैं। उन्होंने कहा कि CMS के संस्थापक डॉक्टर जगदीश गांधी आजीवन विश्व के ढाई अरब बच्चन के सुरक्षित वा सुख में भविश्व हेतू प्रयासरत रहे हैं। विश्व के मुख्य नयाधीशों का पच्चीसवा अंतराश्टी समेलन है। मिलन ने 56 देशों के 160 से अधिक मुख्य नयाधीश आये हैं और कुछ राध्या धक्ष्मी आये हैं। जैसे प्राइब मिनिस्टर्स या फॉर्मर प्राइब मिनिस्टर्स प्रेजिटन्स फॉर्मर प्रेजिटन्स किते जिन्दग ये कॉन्फरेंस पांच दिन की हैं। दो दिन दिल्ली में होते हैं और एक तीन दिन लखना में। फिलाल के लिए खास रपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए सी न्यूस भारत।